दोस्तों, स्टडी स्टूडियो 2.0 में आपका स्वागत है। तो आज हम लाएंगे पंचवर्षीय योजना के important क्वेश्चन। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि वीडियो आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं बिना कोई देरी किए पंचवर्षीय योजना के important क्वेश्चंस। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिए, किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत पांच भारतीय प्रौद्योगिक संस्था स्थापित किए गए हैं? किस under which five year plan five institution of technology were establish? Indian Institute of Technology तो है किस मतलब Five year plan में स्थापित किए गए? तो देख लीजिए, ऑप्शन ए दूसरी, ऑप्शन बी तीसरी, ऑप्शन सी पहली, ऑप्शन डी चौथी। तो किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ये तीनों स्थापित किए गए? तो आंसर बताइए। तो इसका आंसर होगा आपका सी पहली। पहली पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी स्थापित किए गए। तो चलिए दूसरे क्वेश्चन के साथ, तीसरी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? जो तीसरी पंचवर्षीय योजना थी उसका मुख्य उद्देश्य पूछा है, तो क्या था? तो बताइए। ऑप्शन देखिए, कृषि विकास, औद्योगिक विकास, आत्मनिर्भरता, कृषि एवं उद्योग का विकास। Option D none of this, मतलब इनमें से कोई नहीं। तो तीसरी पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य उद्देश्य था वो था आपका ऑप्शन सी जो है आत्मनिर्भरता, कृषि एवं उद्योग का विकास था, ये था। तो चलिए तीसरे क्वेश्चन के साथ, किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हरित क्रांति शुरू हुई? हरित क्रांति किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत शुरू हुई? ये आपके मोस्ट important क्वेश्चन बनेगा एग्जाम के लिए, ये एग्जाम में हमेशा पूछता रहता है। तो बताइए किस पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत हरित क्रांति शुरू हुई थी? ऑप्शन देख लीजिए, पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय, तीसरी पंचवर्षीय, चौथी पंचवर्षीय। तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन सी तीसरी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत जो कि आपके हरित क्रांति शुरू हुई थी। हरित क्रांति शुरू हुई थी 1967 में। 1967 में स्वामीनाथन इनके जनक माने जाते हैं इंडिया में। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, किस पंचवर्षीय योजना को सबसे असफल माना गया है? ये भी important क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछता रहता है। तो किस पंचवर्षीय योजना को असफल माना गया है? तो ऑप्शन देख लीजिए, पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी, तीसरी, चौथी। तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका तीसरी पंचवर्षीय योजना। तीसरी पंचवर्षीय योजना को सबसे असफल मानी गई है। क्यों असफल मानी गई है? क्योंकि इसमें 1961 में चीन के साथ युद्ध हुआ और इसमें पाकिस्तान सूखा भी पड़ गया था, इसीलिए इसको असफल माना गया था। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, चौथी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? चौथी पंचवर्षीय जो योजना है उसकी अवधि क्या थी? तो देख लीजिए ऑप्शन, ऑप्शन ए छप्पन से इकसठ, पचास से पचपन, पचपन से साठ, सिक्सटी नाइन से सेवेंटी फोर। तो बताइए इसका आंसर होगा आपका 1969 से 1974 तक चौथी पंचवर्षीय योजना थी, फोर्थ। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। किस पंचवर्षीय योजना में भारत की कृषि वृद्धि दर सर्वाधिक रही? कृषि की ग्रोथ जो है वो सबसे ज़्यादा किस पंचवर्षीय योजना में हुई? जैसे कृषि सबसे ज़्यादा अनाज उगाते हैं, वो वृद्धि दर किस पंचवर्षीय योजना में सबसे ज़्यादा थी? ऑप्शन देख लीजिए, चौथी पंचवर्षीय योजना, पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय योजना, पांचवी पंचवर्षीय योजना। तो राइट आंसर होगा आपका चौथी पंचवर्षीय योजना। ये आगे आप आपके एग्जाम में पूछता है कि किस पंचवर्षीय योजना में कृषि दर वृद्धि सबसे ज़्यादा रही है, तो चौथी पंचवर्षीय योजना आपका राइट आंसर बनेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन के साथ। किस पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था? चौदह बैंक का राष्ट्रीयकरण किस पंचवर्षीय योजना में हुआ था? तो बताइए किस पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था? ऑप्शन देख लीजिए, पहली पंचवर्षीय, दूसरी पंचवर्षीय, तीस पांचवी पंचवर्षीय या चौथी पंचवर्षीय योजना में। तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन डी, चौथी पंचवर्षीय योजना में चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। ये भी आपके एग्जाम में पूछता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन के साथ। किस पंचवर्षीय योजना में सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम शुरू किया गया था? In which five year plan drought prone area programme was started? तो सूखा संभावित क्षेत्र कार्यक्रम किस पंचवर्षीय योजना में शुरू किया गया था? तो देखिए, पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय, चौथी पंचवर्षीय, पांचवी पंचवर्षीय। तो आपको बता दें सूखा संभावित क्षेत्र योजना जो है वो आपके चौथी पंचवर्षीय योजना में शुरू की गई थी। ये आपके एग्जाम में पूछ सकता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। पांचवी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? जो पांचवी पंचवर्षीय योजना है उसका मुख्य उद्देश्य आपको बता दें कि पांचवी पंचवर्षीय योजना सिर्फ चार साल की ही थी, चार साल की थी। ये आपके एग्जाम में पूछता है कि किस पंचवर्षीय योजना सिर्फ चार साल की थी। तो जो पांचवी पंचवर्षीय योजना है वो आपके सिर्फ चार साल की थी, यहाँ से सत्तर से चौहत्तर तक। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका पांचवी पंचवर्षीय योजना मुख्य उद्देश्य क्या था? तो इसका हो जाएगा आपको आपका ऑप्शन सी, गरीबी उन्मूलन उन्मूलन और आत्मनिर्भरता पर बल। जो गरीब था उसके ऊपर ये पंचवर्षीय योजना थी। इसी पंचवर्षीय, पांचवी पंचवर्षीय योजना में आपको गरीबी हटाओ का नारा मिला पांचवी पंचवर्षीय योजना में। ये आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछता है कि किस, किस पंचवर्षीय योजना में गरीबी हटाओ का नारा मिला था। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना राइट आंसर बनेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। किस पंचवर्षीय योजना में भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली की शुरुआत की गई थी? National highway system, highway system की जैसे बनना किस पंचवर्षीय योजना में शुरू की थी, की गई थी? तो देख लीजिए ऑप्शन, ऑप्शन ए पहली पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन बी पांचवी पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन सी चौथी पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन डी दूसरी पंचवर्षीय योजना। तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन बी पांचवी पंचवर्षीय योजना। इसी में नेशनल हाईवे जैसे संस्था बनी थी जिससे हाईवे का निर्माण शुरू हो गया था। और पांचवी पंचवर्षीय योजना जिसका था 1970 से 1974 तक। ये सिर्फ चार साल की पंचवर्षीय योजना थी। मोस्ट important है, पूछ सकता है। तो देखें दूसरा प्रश्न, दूसरा योजना अवकाश की अवधि क्या थी? सेकंड, सेकंड प्लान लीव। पहले आपसे पूछते हैं पहले, पहला योजना अवकाश कब हुआ था? तो आपका हुआ था उन्नीस सौ छाछठ से उन्नीस सौ उनसठ तक, सिक्सटी नाइन तक। तो और दूसरा पूछेगा तो दूसरा देख लीजिए हुआ था आपका नाइनटीन सेवेंटी एट से नाइनटीन एटी तक, ये दूस-, दूसरा हुआ था। पहला तो आपको बता दिया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? छठी पंचवर्षीय योजना की आपसे अवधि पूछी है, तो बताइए चौहत्तर से अठहत्तर, पचपन से साठ, नाइनटीन सिक्सटी नाइन से सेवेंटी फोर, अस्सी से पचा-, पचासी। तो छठी पंचवर्षीय योजना की अवधि थी आपका 1980 से 85 तक। ये आपका राइट आंसर बनेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। छठी पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? जो छठी पंचवर्षीय योजना थी उसका मुख्य उद्देश्य क्या था? तो देख लीजिए ऑप्शन देख लीजिए आप। पहला कृषि विकास, दूसरा औद्योगिक विकास, तीसरा गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता पर बल, चौथा होगा गरीबी उन्मूलन रोजगार में वृद्धि। तो इसका राइट आंसर बनेगा गरीबी उन्मूलन रोजगार में वृद्धि, इसका राइट आंसर बनेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं किस पंचवर्षीय योजना में नेहरूवादी समाज, नेहरूइज्म सोशलिज्म के अंत के रूप में दिखाया गया है। नेहरूवादी समाज का अंत किस पंचवर्षीय योजना के रूप में दिखाया गया है? तो ऑप्शन देख लीजिए, पहली पंचवर्षीय योजना, छठी पंचवर्षीय योजना, दूसरी पंचवर्षीय योजना या चौथी पंचवर्षीय योजना। तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका छठी पंचवर्षीय योजना में नेहरू समाजवाद का अंत दिखाया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। किस पंचवर्षीय योजना में समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम को शुरू किया गया है? समन्वित विकास कार्यक्रम को शुरू किया गया है। तो ऑप्शन देख लीजिए, पहली पंचवर्षीय योजना, दूसरी, चौथी, छठी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका छठी पंचवर्षीय योजना में दिखाया गया है। रूरल डेवलपमेंट मतलब ग्रामीण विकास। तो आगे बढ़ते हैं। कौन सी पंचवर्षीय योजना प्रधानमंत्री राजीव गांधी के कार्यकाल के दौरान प्रस्तुत की गई थी? जब राजीव गांधी आपके प्रधानमंत्री थे तो किस पंचवर्षीय योजना का मतलब दिखाया गया, आया था? कौन सी पंचवर्षीय योजना आई थी? ऑप्शन देख लीजिए, दूसरी पंचवर्षीय योजना, चौथी, सातवीं, छठी। इसका राइट आंसर बनेगा आपका सातवीं पंचवर्षीय योजना। जब राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने थे तब सातवीं पंचवर्षीय योजना आई थी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। किस पंचवर्षीय योजना में भोजन, काम और उत्पादन का नारा दिया गया था? भोजन, काम, उत्पादन का नारा। ऑप्शन देख लीजिए, दूसरी पंचवर्षीय योजना, चौथी पंचवर्षीय, सातवीं पंचवर्षीय, छठी पंचवर्षीय योजना। तो ये आपके आया था सातवीं पंचवर्षीय योजना में, जो कि राजीव गांधी के समय थी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा योजना अवकाश की अवधि क्या थी? ये भी आपके important बनेगा। टोटल तीन योजना अवकाश है। टोटल की जो है तीन योजना अवकाश है। पहली जो आपकी लगी थी उन्नीस सौ छाछठ से आपकी सिक्सटी नाइन तक लगी थी। दूसरी जो लगी थी वो आपके, आपको पीछे बताया गया है कितने में लगी थी बताइए आप लोग। तो दूसरी जो लगी थी आपकी वो लगी थी अठहत्तर से अस्सी तक, और जो तीसरी लगी थी वो बताइए आप लोग, ये क्वेश्चन पूछा है। तो तीसरी योजना अवकाश की अवधि क्या थी? तो देख लीजिए, ये जो नाइनटीन सिक्सटी नाइन ये पहली थी, तीसरी थी आपकी उन्नीस सौ नब्बे से बानवे तक, ये आपकी तीसरा योजना अवकाश है। तो ये important बनेगा आपका एग्जाम के लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आठवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? आपसे पूछ दिया आठवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि, तो बताइए आप लोग। उन्नीस सौ बानवे से संतानवे, पचपन से साठ, सिक्सटी नाइन से चौहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी से पचासी। तो इसका राइट आंसर होगा आपका उन्नीस सौ बानवे से संतानवे तक। ये आपकी आठवीं पंचवर्षीय योजना थी। इसमें तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था, जिसके अंतर, अंतर्गत पंचायत सिस्टम लागू हुआ था और आपके नगर निगम आया था भारत में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। किस पंचवर्षीय योजना में प्रधानमंत्री रोजगार योजना उन्नीस सौ तिरानवे की शुरुआत की गई? किस पंचवर्षीय योजना? तो हमने आपको बताया कि उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ संतानवे तक कौन सी आठवीं पंचवर्षीय योजना थी? तो तिरानवे आ गया तो आठवीं पंचवर्षीय योजना इसका राइट आंसर बन जाएगा, जिसमें प्रधानमंत्री रोजगार योजना शुरू किया गया था। तो आठवीं पंचवर्षीय योजना आपका राइट बनेगा।
तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, नौवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? नाइन्थ पंचवर्षीय योजना की अवधि, तो देख लीजिए आपका उन्नीस सौ बानवे से संतानवे तक, पचपन से साठ, संतानवे से दो हज़ार दो, ऑप्शन डी अस्सी से पचासी। तो पिछले क्वेश्चन में आपने देखा था आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बानवे से संतानवे हुई थी, तो नौवीं कितने में होगी? संतानवे से दो हज़ार दो तक। तो ये राइट आंसर बनेगा आपका। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। दसवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? फिर वही क्वेश्चन वैसा ही, आठवीं दो आठवीं जो थी उन्नीस सौ बानवे से संतानवे तक थी। फिर उसके बाद नौवीं जो थी दो हज़ार दो से दो हज़ार दो से कितनी थी? नहीं, दो हज़ार उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार दो तक आठवीं थी। तो नौवीं दसवीं पूछा है आपसे। तो, तो ये आठवीं थी इसमें, नौवीं थी ये, और दसवीं आपकी ये होगा। दो हज़ार दो से दो हज़ार सात तक आपकी दसवीं पंचवर्षीय योजना होगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? जो ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना थी उसका मुख्य उद्देश्य आपसे पूछा है, तो बताइए आप मुख्य उद्देश्य इसका देख लीजिए, मानव संसाधन का विकास, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, न्यायपूर्ण वितरण एवं समा, समानता के साथ अधिकार साथ विकास, तीव्रता एवं समावेशी विकास। तो इसका राइट आंसर बनेगा आपका ऑप्शन डी, तीव्रता एवं समा समावेशी विकास जो है आपकी राइट आंसर बनेगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? बारहवीं पंचवर्षीय जो कि हमारी आखिरी पंचवर्षीय योजना है, उसकी अवधि आपकी बनेगी 2012 से 2017 तक। हाल 2014 में ही पंचवर्षीय योजना को समाप्त कर दिया गया था। जब मोदी की सरकार आई तो 2014 में उन्होंने पंचवर्षीय योजना समाप्त कर दी और उसकी जगह अपने तो उन्होंने लाई नीति आयोग। नीति आयोग ही सब अब देखती है। पंचवर्षीय योजना समाप्त हो चुकी है। टोटल बारह पंचवर्षीय योजना थी। तो आगे बढ़ते हैं। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो देखिए, बारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य ग्यारहवीं का था तो था तो ये ग्यारहवीं का ये था तीव्रता एवं समावेशी विकास। बारहवीं का हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, तीव्र समावेशी और सतत विकास, ये था जो कि 2012 से शुरू हुआ था, लेकिन 2014 में ही समाप्त कर दिया गया इसे, जो कि 2012 से 2017 तक इसका था, लेकिन 2014 में ही समाप्त कर दिया था। तो चलिए आज के लिए इतना है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें। Thank you.